देश हित की बात मातृभूमि न्यूज के साथ।
Football, handball, lawn tennis, gymnastic की जिला स्तरीय प्रतियोगिता का शुभारंभ। अटरू कस्बे के रतनपुरा माध्यमिक विद्यालय में 14 वर्षीय छात्र छात्रा football, handball, lawn tennis, gymnastic जिला स्तरीय प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया, जिसमें रुखसार बानो नगरपालिका अटरू उपाध्यक्ष ने मुख्य अतिथि के तौर पर भाग लिया। इस प्रोग्राम में अटरू थाने के सीआई रामकिशन गोदारा, विधायक प्रतिनिधि अरविंद मेघवाल, वार्ड पार्षद दिनेश नैनीवाल, दिनेश झारखंड, शिराज भाई आदि मौजूद रहे। केंद्र द्वारा किसान विरोधी कानून को वापस लेना लोकतंत्र की जीत। छबड़ा पूर्व विधायक करण सिंह राठौड़ ने कहा कि केंद्र द्वारा किसान विरोधी तीनों कृषि कानूनों को वापस लेना प्रधानमंत्री मोदी की मजबूरी बन गई है। प्रधानमंत्री को किसानों के सामने घुटने टेकना पड़ा। पूर्व विधायक राठौड़ ने किसान विरोधी कानून को वापस लेना लोकतंत्र, किसानों एवं न्याय की जीत बताया है। राठौड़ ने कहा कि यह कानून वास्तव में किसानों के हित में नहीं था। जयपुर में होगा भारत के पहले world health and wellness festival का आयोजन। जयपुर, भारत का पहला और बहुप्रतीक्षित हेल्थ एंड वेलनेस फेस्टिवल देश में अपना परचम लहराने के लिए पूरी तरह तैयार है। यह world health and wellness festival Covid 19 के बाद भारत में स्वास्थ्य और वित्तीय स्थितियों के भविष्य के बारे में बात करेगा। यह फेस्टिवल जयपुर में 17 दिसंबर से 19 दिसंबर 2021 तक आयोजित किया जाएगा और साथ ही साथ इसके वर्चुअल सेशन लाइव प्रसारित होंगे। बारिश व सर्दी से धरने पर बैठे पैरा टीचर्स की तबीयत बिगड़ी। मंत्री भाया और विधायक पानाचंद मेघवाल के घर के बाहर धरना दसवें दिन भी जारी। बारह अखिल राजस्थान मदरसा पैरा टीचर्स, शिक्षाकर्मी, राजीव गांधी पैरा टीचर्स आदि का दसवें दिन भी मंत्री प्रमोद जैन भाया व विधायक पानाचंद मेघवाल के आवास पर धरना जारी रहा। प्रेस प्रवक्ता मोहम्मद आबिद देशवाली ने बताया कि स्थायीकरण को लेकर अनिश्चितकालीन धरना बारिश व तेज सर्दी में भी जारी है। आज तेज सर्दी व बारिश की वजह से दो पैरा टीचर्स की तबीयत बिगड़ी, जिन्हें तुरंत अस्पताल ले जाना पड़ा। इस मामले को लेकर सरकार के खिलाफ पैरा टीचर्स ने गहरा आक्रोश जताया। जिला अध्यक्ष इदरीस मोहम्मद ने आह्वान किया कि अगर 30 नवंबर तक राजस्थान सरकार हमें नियमित नहीं करती है तो 1 दिसंबर से बारां जिले के प्रत्येक सदस्य अपने क्षेत्र के मतदाताओं को जागरूक कर उनसे कांग्रेस के खिलाफ संकल्प पत्र भरवाएंगे और भविष्य में कभी कांग्रेस को वोट नहीं देने की शपथ दिलाएंगे। कृषि बिल वापस लिए जाने का निर्णय अभूतपूर्व है। बारह मुस्लिम छात्र संगठन बारह के जिलाध्यक्ष शाहिद इकबाल भाटी ने बताया कि कृषि बिल वापस लिए जाने का निर्णय अभूतपूर्व निर्णय है। मैं तहे दिल से इसका स्वागत करता हूं। तीनों कृषि कानून वापस लेना लोकतंत्र और किसानों की जीत है। सैकड़ों किसानों के बलिदान को सदैव याद रखा जाएगा। आखिरकार लंबे समय के संघर्षशील और शांतिपूर्ण आंदोलन के सामने मोदी सरकार को झुकना पड़ा। छबड़ा से हिमांशु शर्मा की रिपोर्ट।